हर्याना में बोली हेमा मालेनी पी एम मोदी जैसा प्रधानमंत्री हमें दोबारा नहीं मिलेगा बोलीवुड अभिनेत्री और बीजेपी सांसद हेमा मालेनी हर्याना के होडल चिराग पहले स्वाटिका में एक रैली को संबोधित किया विदान सभा चुनाव के चलते अपने इस संबोधन में हेमा मालेनी ने पी एम मोदी और प्रधेश की खटर सरकार की जम कर तारीफ की हेमा ने कहा कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी ने विदेश के मंच पर भारत को गौरवान विद किया मुझे यकीन है कि भारत एक सुर्थक्षित हाथों में है उनके जैसा प्रधानमंत्री हमें फिर से नहीं मिलेगा तारीफों के बांधे पुल मोदी सरकार की तारीफों के बांधे पुल बता दें हरियाना और महराष्ट में विदान सभा चुना के लिए 20 अक्टूबर को मद्दान होना है ऐसे में भारतिय जनता पार्टी के एक-एक नेता राज्यों का दोरा करके पार्टी के लिए जनता से वोट की अपील कर रहे है इस लिस्ट में बीजेपी की लोग सभा सांसद हेमा मालेनी का भी नाम जुड़ गया है उन्होंने मंच से मोधी सरकार और प्रदेश की मनुहर लाल खटर सरकार की तारीफों के पुल बांधे हेमा ने अपने चुनावी भाषण में कहा कि भारत को प्येम मोधी नई उचाईयों पर पहुचाया है उनके जैसा दूसरा प्रधानमंत्री हमें नहीं मिल सकता कॉंग्रेस पर निशाना कॉंग्रेस पर साधा निशाना बीजेपी सांसद हेमा मालिनी ने कॉंग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि दस से पंद्रा साल पहले मुझे लगता था कि देश में युद्ध जैसे हालात है और मुझे हर समय डर लगा रहता था लेकिन आज लगता है देश सुरक्षित हाथों में है आपसे मेरी अपील है कि किसी और पार्टी को सपोर्ट करने के बारे में न सूचें एक बार फिर प्रदेश में भाजबा सरकार को सेवा करने का मौका दें धर्मेंद्र भी मूदी सरकार से प्रभावित पती धर्मेंद्र भी मूदी सरकार से प्रभावित होडल चिरांग पहले सवाटिका में जनसभा को संबोधित करते हुए हेमा मालेनी ने कहा कि देश और प्रदेश में भारतिय जनता पार्टी ने रिकॉर्ड तोड विकास का काम किया है हेमा ने कहा कि बीजेपी नीतियों और प्रभावित होकर उन्होंने पार्टी जुवाईन की हेमा ने कहा कि उनके पती धरमेंदर भी मोदी सरकार की नीतियों से प्रभावित हुए है